जय माता दी मित्रों। मित्रों, Maa Kalka Astrology चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप हमारे लेटेस्ट वीडियो को देख सकें। मित्रों, आज हम एक ऐसे राजयोग पर चर्चा करने वाले हैं जिसके होने से कुंडली के काफी दोष दूर हो जाते हैं और कुंडली अगर ये बलवान अवस्था में बनता है राजयोग तो कुंडली काफी मजबूत मानी जाती है। तो आज हम जो राजयोग पर चर्चा करने वाले हैं वह है गजकेसरी राजयोग। अब इस राजयोग के नाम से स्पष्ट है गज केसरी। गज का मतलब होता है हाथी से, केसरी का मतलब होता है शेर से। तो यहां पर आप समझ सकते हैं कि इस राजयोग के होने से हाथी और शेर अर्थात इनकी शक्ति की अगर हम बात करें तो काफी प्रबल मानी जाएगी। तो अब हाथी को अगर हम बात करते हैं तो हाथी की अगर हम बात करते हैं तो उसको हम गणेश जी को जोड़ सकते हैं, क्योंकि गणेश जी को जो है हाथी के जो अगर हम बात करते हैं मुंह लगा हुआ है, तो आप यहाँ पे समझ सकते हैं कि उनके मुख जो है गणेश जी का मुख जो है हाथी के समान अगर हम बात करते हैं तो वहां से आप ये समझ सकते हैं कि ऐसे व्यक्ति, क्योंकि गणेश जी बुद्धिमत्ता की अगर हम बात करते हैं, बुद्धिमत्ता की अगर हम बात करें, बौद्धिक स्तर की बात करते हैं, तो आप समझ सकते हैं जिनकी कुंडली में ये राजयोग का निर्माण होता है उनका बौद्धिक स्तर काफी अच्छा माना जाएगा। साथ ही साथ जो है व्यक्ति काफी मतलब व्यक्ति अभिमान रहित रहेगा। और अगर हम बात करते हैं केसरी की, शेर की अगर हम बात करते हैं तो शेर से हमें यहाँ पे ये पता लगता है व्यक्ति के अंदर जो है काफी फुर्तीला होगा, चुस्ती होगी अगर हम बात करें, और साथ ही साथ व्यक्ति अपने लक्ष्य के प्रति काफी सजग रहेगा और वह अपना लक्ष्य को जो है काफी मतलब चतुराई के साथ जो है वह लक्ष्य भेदना जानता है, ऐसा आप यहाँ पर समझ सकते हैं। कुल मिलाकर ये राजयोग जो है व्यक्ति को काफी शक्तिशाली बना देता है जिन व्यक्तियों की कुंडली के अंतर्गत ये होता है। अभी हम सबसे पहले इसको इस प्रकार से देखेंगे कि ये राजयोग का निर्माण कुंडली में किस प्रकार से होता है। आइए चर्चा करते हैं। तो यहां पर देखते हैं कि गजकेसरी राजयोग अगर आपकी कुंडली में बनता है तो वो किस प्रकार से उसका निर्माण होगा। सबसे पहले आपको देखना होगा अपने लगन कुंडली को, और जहां लगन कुंडली लिखा हो उसके अंदर इस तरीके से आपको जो है कुंडली का निर्माण आपको दिखेगा। उस कुंडली के अंतर्गत देखिए, पहले मैं आप बता देता हूं, बेसिक बता देते हैं। यहाँ पर ये भाव प्रथम भाव जिसको हम लगन बोलते हैं, ये द्वितीय भाव, ये तृतीय, चतुर्थ, पंचम, षष्ठम, सप्तम, अष्टम, नवम, दशम, एकादश, द्वादश, इस प्रकार कुंडली में बारह भाव होते हैं। अब अगर ये जो राजयोग होता है गजकेसरी, ये तीन प्रकार से बनता है। जैसे कि एक तो चंद्र और गुरु के संयोग से, चंद्रमा और बुध के संयोग से भी, और चंद्रमा और शुक्र के संयोग से भी गजकेसरी का निर्माण होता है, इस राजयोग का निर्माण होता है। परंतु जो ज्यादा प्रचलित है वो चंद्र गुरु का है, उसका भी प्रचलित है, लेकिन उसको किस विषय में प्रचलित है वो भी हम यहाँ पर आज प्रकाश डालने वाले हैं। तो यहाँ पर जो चर्चा हुई है चंद्र गुरु से संबंधित अगर है, पहले हम उसी की बात करते हैं गजकेसरी की, तो वो किस प्रकार से बनेगा। अगर कुंडली में कहीं पर भी चंद्रमा और गुरु एक साथ बैठ जाएं तो ये राजयोग का निर्माण हो जाता है। चंद्र गुरु एक साथ अगर बैठ जाते हैं, अर्थात लगन में बैठ जाए, प्रथम भाव में बैठ जाए या द्वितीय में बैठ जाए, चंद्रमा और गुरु एक साथ, तृतीय में, चतुर्थ में, पंचम में, षष्ठम में, सप्तम में, अष्टम में, नवम में, दशम में, एकादश में, द्वादश में, इस प्रकार कुंडली के बारह भावों में किसी भी भाव में अगर चंद्रमा और गुरु एक साथ अगर बैठे हैं तब आप कह सकते हैं कि इस कुंडली के अंतर्गत गजकेसरी राजयोग है। अब होता क्या है कि राजयोग का प्रभाव जो होगा वो अलग-अलग जगह के हिसाब से अलग-अलग रहेगा, अर्थात जो है कम ज्यादा, जिसे हम कहते हैं कि भाई ज्यादा प्रभावशाली रहेगा, कम प्रभावशाली रहेगा, तो वो मा-, माना जाएगा वहां पे। जैसे कि अगर हम बात करते हैं त्रिक भावों की, अगर हम बात करें छह आठ बारह भावों की अगर हम बात करते हैं, तो कुछ इन भावों की अगर हम बात करें तो वहां पे इसका प्रभाव जो है कम माना जाएगा। और साथ ही अगर हम बात करें केंद्र के भावों की अगर हम बात करते हैं, केंद्र के भाव आप सभी जानते हैं, पहला भाव, चौथा भाव, सातवां भाव, दसवां भाव। अगर आप यहां से गिनेंगे तो चौथा आएगा, देखिए एक दो तीन चार, इसी तरीके से ये पांच छह सात, मतलब पहला, चौथा, सातवां और दसवां, इन भावों को केंद्र के भाव कहा गया है। जो आपको बीच के भाव दिखाई दे रहे हैं ये केंद्र के भाव है। अगर इन भावों में चंद्रमा और गुरु एक साथ बैठकर गजकेसरी राजयोग का निर्माण कर रहे हैं तो तब भी, तब ये जो है ज्यादा प्रभावशाली होगा। अभी हम इसके जो प्रभावशाली की अगर हम बात कर रहे हैं, बलवान स्थिति की बात कर रहे हैं, वो हम अन्य स्थिति में भी मतलब आपको बताने वाले हैं किस प्रकार से आप बलवान चेक कर सकते हैं। अभी हमें आप बात, एक बात और बतानी है कि एक तो इस प्रकार से ये राजयोग बन सकता है, एक इस प्रकार से भी बन सकता है अगर चंद्रमा से गुरु एक चार सात दस, एक का तो मतलब चंद्रमा के साथ ही बैठ जाए, जैसा कि हमने पहले ही बता दिया कि अगर चंद्रमा से गुरु जो है चौथे में हो, फिर सातवें में हो या दसवें में हो, तब भी इस राजयोग का निर्माण होता है। और अगर आप ये बात केंद्र में चेक करें तो ज्यादा सही रहेगी इस विषय के लिए जो है। तो अब यहां पे अगर देखिए, अगर कुंडली में चंद्रमा लगन में बैठे हो आपकी कुंडली में, सपोज करिए, मान लीजिए आप कि चंद्रमा लगन में बैठे हैं, अब इस चंद्रमा से चौथा भाव गिनिए, एक दो तीन चार, अर्थात इस चंद्रमा से चौथे भाव में अगर गुरु बैठा है तब भी आप ये कहिए कि आपकी कुंडली में जो है राजयोग का निर्माण है, वो भी गजकेसरी का जो है। ऐसा नहीं कि चंद्रमा और गुरु एक साथ बैठे हैं तभी, मतलब चंद्रमा से चौथा हो गुरु तब भी आप कह सकते हैं। अब यहां ही लगन में ही चंद्रमा है और यहां पर अगर गुरु बैठ जाए, मतलब चंद्रमा से सातवें, या फिर चंद्रमा यहां पर है दसवें में बैठ जाए, या फिर आप एक बात इस प्रकार से भी देख सकते हैं कि अगर कुंडली में चंद्रमा केंद्र के भावों में है, केंद्र के भावों में है और गुरु भी अगर केंद्र में ही बैठा हो, ये एक तरीका है, तो आप कह सकते हैं आपकी कुंडली में गजकेसरी राजयोग है। जैसे अब चंद्रमा अगर यहां पर है तो गुरु अगर यहां पे बैठ जाए तब भी चंद्र गुरु गजकेसरी राजयोग हो गया, या फिर यहां पर बैठ जाए गुरु तो, तो देखिए चौथा भाव बैठ गया, मतलब आपको चौथा सातवां दसवां गिनने की भी अब आवश्यकता नहीं है। एक तरीके से आप ये समझ लीजिए, अगर चंद्रमा कुंडली में केंद्र के भावों में है और गुरु भी केंद्र के भावों में है तो आप कह सकते हैं आपकी कुंडली में गजकेसरी राजयोग है। जैसे मान लीजिए अगर चंद्रमा यहां पर है, यहां पर अगर चंद्रमा है इधर है सपोज करिए, मान लीजिए यहाँ पर चंद्रमा है, तो देखिए चंद्रमा और गुरु बैठकर एक तो यहाँ पर भी गजकेसरी बन गया। अब यहाँ पर अगर चंद्रमा है तो हमने कहा केंद्र के किसी भी भाव में अगर चंद्रमा और गुरु बैठ जाए, मतलब जो है अगर मान लीजिए गुरु यहाँ पर बैठ गए तो क्या हो गया, यहाँ से सातवां हो गया, और अगर गुरु यहाँ पर बैठ गए तब भी चौथा हो गया, या फिर यहाँ पर बैठ गए तब दसवां हो गया। यहाँ से अगर गिनते हैं एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, मतलब चंद्रमा और गुरु अगर केंद्र के भावों में बैठ जाते हैं तो क्या होगा, गजकेसरी राजयोग का निर्माण हो जाएगा। तो हमने दो नियम यहां पर बताए, अगर चंद्रमा गुरु कुंडली के किसी भी भाव में बैठते हैं तब भी, या फिर चंद्रमा और गुरु केंद्र के किसी भी भाव में बैठ जाएं, एक साथ बैठे या अलग अलग बैठे। केंद्र की अगर बात करें, केंद्र के भावों में तो यह है कि एक साथ बैठ जाएं तब भी, और अलग अलग भावों में बैठ जाएं तब भी गजकेसरी राजयोग का निर्माण होता है। इस प्रकार से आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। अभी ये तो बात, बात थी चंद्रमा और गुरु की। अब इसी प्रकार से अगर चंद्रमा और बुध बैठते हैं और चंद्रमा और शुक्र अगर बैठ जाते हैं तब भी गजकेसरी राजयोग का निर्माण होता है। होता क्या है, इसके प्रभाव अलग अलग माने गए हैं, क्योंकि चंद्रमा और गुरु जब बैठकर गजकेसरी राजयोग का निर्माण करते हैं तो ये कहीं ना कहीं व्यक्ति के आध्यात्मिक विकास की ओर दर्शाता है, व्यक्ति के मतलब संस्कारों को बताता है, व्यक्ति को ज्ञानवान बना देता है, धार्मिक बना देता है। इस तरीके से आप यहाँ पे समझ सकते हैं। और या फिर मतलब दानवीर बनाएगा, मतलब कहीं ना कहीं जो अच्छाई की अगर वैसी स्पिरिचुअलिटी की अगर हम बात करते हैं, संस्कारों की बात करते हैं, ज्ञान की बात करते हैं, धर्म की बात करते हैं, आस्था की बात करते हैं, तो वहां पर आप कह सकते हैं कि चंद्रमा और गुरु का जो राजयोग होगा वो इस तरीके के प्रभाव आपको दे देगा, समाज में मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा, इस तरीके से आप समझ सकते हैं। चंद्रमा और बुध की बात करें, बुध राजकुमार है, कहीं ना कहीं ये भी इच्छा पूर्ति की ओर दिखाएगा व्यक्ति को, जो है मतलब भौतिक चीजों के प्रति अगर आकर्षण है तो उसकी इच्छा पूर्ति की अगर हम बात करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जो चंद्रमा और बुध वाला भी है वो भी व्यक्ति के बौद्धिक विकास की ओर इशारा करता है। और जो चंद्रमा और शुक्र वाला राजयोग होगा, चंद्रमा और शुक्र के साथ जो राजयोग बनेगा वो राजयोग व्यक्ति को भौतिक विलास की अगर हम बात करें, भौतिक ऐश्वर्य की बात करें, वैभव की बात करें, सुखों की बात करें, वो देने वाला होगा। ये हो सकता है कि जो चंद्रमा और शुक्र का बन, शुक्र का बनने वाला राजयोग हो वो व्यक्ति को ज्ञान की तरफ, संस्कार की तरफ वहां ना लेकर जाकर वो व्यक्ति को जीवन के सभी सुखों को जो अगर हम बात करें, सुख का मतलब, मतलब जो है भौतिक सुखों को, सुखों की अगर हम बात करते हैं तो वो सब प्रदान करने वाला होगा। भौतिक ऐश्वर्य की अगर हम बात करते हैं, काम वास, काम वासना की पूर्ति की अगर हम बात करते हैं, इस तरह से अगर हम बात करें, कामुकता की अगर हम बात करते हैं, तो वो सारे अगर हम सुखों की बात करें, इस तरीके के सुख व्यक्ति को जीवन में लग्जरी का सुख जिसे कहते हैं, वो सारे सुख व्यक्ति को प्राप्त हो सकते हैं। लग्जरियस लाइफ व्यक्ति जी सकता है अगर ये प्रबल अवस्था में नहीं। अब देखिए, ये तो हमने अभी समझ लिया है कि राजयोग किस प्रकार से बनना है, कैसे बनना है, ये आपने समझ लिया है। अभी एक बात और ध्यान रखिए कि कुछ व्यक्ति कहेंगे कि अभी हमारी कुंडली में राजयोग बन रहा है, प्रभाव नहीं मिल रहा है।
तो प्रभाव क्यों नहीं मिल रहा है, पहले आप इस बात को समझिए। हो सकता है कि चंद्रमा, देखिए अभी जैसे जिन ग्रहों के द्वारा बन रहा है, चंद्रमा गुरु के द्वारा बन रहा है तो उन दो को देखिए, चंद्रमा शुक्र के द्वारा बन रहा है उनको देखिए, चंद्रमा बुध के द्वारा बन रहा है तो उसको देखिए आप। अब ये देख, देखना क्या है कि हो सकता है आपका ग्रह या तो अस्त हुआ हो सूर्य से, एक तो बात आपको ये देखनी है, या फिर आपका ग्रह बाल अवस्था में हो, मृत अवस्था में हो, तो उस वाले केस में जो है प्रभाव कम हो जाते हैं या न्यून हो जाते हैं या फिर प्रभाव नहीं मिल पाते, ऐसी स्थिति व्यक्ति के साथ बन जाती है। साथ ही साथ आपको ये देखना है कि जिन ग्रहों के द्वारा, जैसे चंद्रमा और गुरु के द्वारा बन रहा है, कितनी बार ये होता है किसी लगन की कुंडली के लिए अगर हम बात करें, अगर उस किसी मतलब अगर, अगर ये चंद्रमा और गुरु उस लगन की कुंडली में मारक ग्रह हैं, आप जानते हैं, अगर नहीं जानते आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर मारक ग्रहों की जो है वीडियो देख सकते हैं, वहां पे अच्छे तरीके से समझाया है कि किस लगन के लिए कौन से ग्रह मारक योग कारक हैं। तो यह भी निर्भर करता है कि अगर किसी लगन की कुंडली के लिए चंद्रमा गुरु, चंद्रमा बुध या चंद्रमा शुक्र जो है अगर ये मारक हैं तो वहां पे फल जो है, फल तो मिलेंगे, देखिए राजयोग बनता है इसका फल मिलेगा, लेकिन वो कम हो जाएगा यहाँ पर। और एक बात और आप ध्यान रखिए, अगर चंद्रमा और गुरु जो है कुंडली के अंतर्गत देखिए अच्छी अवस्था में, योग कारक अवस्था में है, और साथ ही साथ अगर हम बात करें युवा अवस्था में, मतलब अगर डिग्री की बात करें उसके अकॉर्डिंग भी जो है अच्छी अवस्था में है, अस्त नहीं है। और साथ ही साथ अगर गुरु जो है, जैसे अगर हम चंद्रमा और गुरु की बात करें, अगर ये कर्क राशि में बैठ जाए तो चंद्रमा स्वग्रही हो जाएगा, चूंकि चंद्रमा की अपनी राशि हो जाएगी, साथ ही साथ गुरु उस राशि में क्या हो जाएगा, उच्च का हो जाएगा, तब ये परिणाम जो है और केंद्र के भावों में हो तो ये परिणाम क्या होंगे व्यक्ति को अच्छे, अगर इस राजयोग का परिणाम जो है बढ़िया राजयोग का अगर हम बात करते हैं तो वहां पे बढ़िया परिणाम जो है एक अच्छे परिणाम जो है व्यक्ति प्राप्त कर सकता है। अगर वही की अगर हम बात करें, अगर छह आठ बारह में बन जाए, कमजोर अवस्था में हो, मतलब बाल अवस्था में, मृतावस्था में हो, अस्त हो रहा हो, तो वहां पर परिणाम बहुत कम मिलते हैं, ना के बराबर मिलते हैं। लेकिन अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा या गुरु स्वग्रही होकर, उच्च के होकर, केंद्र के भावों में बैठकर, युवावस्था में होकर और सूर्य से अस्त ना हो अगर, तो तब ये जो परिणाम होते हैं ये श्रेष्ठ परिणाम देते हैं। ये जो राजयोग के जो अच्छे अगर फल की अगर हम बात करते हैं वो सारे फल जो है व्यक्ति को प्राप्त होते हैं। तो इस प्रकार से तो आपको ये देखना है कि आपके कुंडली में ये राजयोग बला मतलब बलाबल के साथ बन रहा है, मजबूत अवस्था में बन रहा है या फिर कमजोर अवस्था में बन रहा है, ये तो आपको इस प्रकार से चेक करना है। अब इसका परिणाम देखिए कब मिलता है। वैसे ही इसका परिणाम की अगर हम बात करते हैं, अगर व्यक्ति की कुंडली में होता है तो कहीं ना कहीं आजीवन भी मिलता है व्यक्ति को, और अगर विशेष रूप से अगर हम बात करें तो महादशा अंतर्दशा के अंतर्गत जो है, प्रत्यंतरदशा के अंतर्गत जो है इसका परिणाम जो है व्यक्ति को मिलता है, फल अवश्य मिलता है। अब इसके फल क्या क्या हो सकते हैं, जैसे कि हमने पहले ही बता दिया, अगर चंद्रमा और गुरु की अगर हम बात करें या गजकेसरी राजयोग की अगर हम बात करते हैं तो व्यक्ति क्या होगा, बुद्धिमान होगा व्यक्ति जो है, उस व्यक्ति को अपनी बुद्धि से काम लेना चाहिए। और व्यक्ति जो है मतलब अपने अगर चातुर्य की अगर हम बात करें, व्यक्ति इस तरीके से अगर हम काम, काम करता है तो व्यक्ति को विशेष रूप से सफलता हासिल होती है। ऐसे व्यक्ति को जो है बुद्धि बुद्धिमत्ता से अपने काम लेना चाहिए। व्यक्ति ज्ञानवान होता है, विशेष रूप से आध्यात्मिक होता है, विनम्र होता है, संस्कारी होता है, धार्मिक होता है। अब ऐसा व्यक्ति क्योंकि बुध की भी अगर चंद्रमा और बुध के द्वारा बन रहा है, चंद्रमा गुरु के द्वारा भी बन रहा है, तो ऐसा व्यक्ति अगर बात करें वाद विवाद की बात करें, डिबेट डिबेट की अगर हम बात कर लें या फिर भाषण वगैरह की बात कर लें तो अच्छा भाषण दे सकता है, उसमें भी विजय हासिल करेगा ऐसा व्यक्ति जो है। कला के कार्य में भी, मतलब अगर कला क्षेत्र की भी बात करें तो वहां पे भी निपुण होगा। जैसे चंद्रमा और शुक्र शुक्र की अगर हम बात करते हैं तब भी अगर ये राजयोग जब ये बनता है शुक्र और चंद्र का, तो ये भौतिक विलास ऐश्वर्य जब हमने बताया, कंफर्ट की बात करा बात करिए, आराम की बात करिए, उसी के साथ साथ ये कला के क्षेत्र में भी विशेष रूप से उन्नति व्यक्ति को कराएगा चंद्रमा और शुक्र का जो है राजयोग जो है। साथ ही साथ उच्च पद प्राप्त करने वाला होगा व्यक्ति, राजसिक सुखों को भोगने वाला होगा, धनवान होगा, भूमि भवन वाहन का सुख प्राप्त करने वाला होगा, सर्वप्रिय जो सर्वप्रिय होगा, मतलब व्यक्ति जो है सभी लोगों में जो है प्रिय होगा, तेजस्वी होगा, उसके चेहरे पर एक अलग गुरु के अगर, क्योंकि गुरु जो है ऊंचाई के कारक है, आध्यात्म के कारक है, व्यक्ति के चेहरे पर एक विशेष रूप से तेज दिखाई देगा। हो सकता है जो चंद्रमा और शुक्र वाला तेज हो वो व्यक्ति का लक्ष्मी, अगर हम बात करते हैं जैसे लक्ष्मीवान व्यक्ति के चेहरे पर एक तेज होता है वो तेज हो, और चंद्रमा और गुरु से संबंध जो गजकेसरी राजयोग हो उस व्यक्ति के चेहरे पर जो हो आध्यात्म का तेज हो, ऐसा आप यहां पर समझ सकते हैं। उसके बाद समाज में व्यक्ति मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा, ये सब चीजें जो होती हैं इनका सुख भोगने वाला होगा व्यक्ति, क्योंकि चंद्र गुरु का अगर बनता है तो आध्यात्मिक होगा, तो तीर्थ यात्राएं करने वाला होगा, पूजा पाठ में विशेष रूप से रुचि रखने वाला होगा, पुत्रवान होगा व्यक्ति, दानी होगा, यशस्वी होगा, ईमानदार होगा। गुरु के कारण वहां पे महत्वाकांक्षा अगर उसके अंदर इच्छाएं बहुत होगी अगर, तो उसको भी आप समझ सकते हैं इच्छाओं की पूर्ति करने वाला होगा। वो अपने ज्ञान के बल पर अगर हम बात करते हैं, व्यक्ति अपने ज्ञान से धन वगैरह सब चीजें जो है, जो भी उसको सुखों की जो चाह है, जो भी उसकी इच्छाएं हैं, उनकी पूर्ति व्यक्ति जो है अपने ज्ञान से कर लेता है, ऐसा आप समझ सकते हैं। तथा उन्हें पूर्ण करने वाला आदर्शवादी होगा, कर्तव्यों का पालन करने वाला होगा, जो अपनी कर्तव्य है, अपनी जिम्मेदारी है, उसको भली बाती जो है पूर्ण करने वाला होगा। कुछ इस प्रकार से जो है व्यक्ति का जो है एक आदर्श जो वादी, आदर्शवादी व्यक्ति होता है। ऐसा व्यक्ति अपने जो नीति सिद्धांत होते हैं उन पर चलने वाला होता है। वो गलत मतलब जो चंद्रमा और गुरु से अगर बनता है तो वहां पर यह आदर्श ज्यादा देखा जाता है कि व्यक्ति आदर्शवादी होगा और वो कभी गलत रास्ते पर ना चलकर एक सही रास्ते पर चलकर भली भांति जो है अपने जीवन यापन को कर, अपना जीवन यापन करता है। और साथ ही साथ आप यहां पर एक बात और देखिए, क्या देखना है आपको कि कहीं कितनी बार होता क्या है कि राजयोग बन गया, अब उस पर पापा ग्रहों की दृष्टि आ गई, लगन पर पापा ग्रहों की दृष्टि आ गई, तो अभी हमने जैसे आध्यात्मिक है, झूठ ना बोलने वाला बताया, सत्य प्रिय बताया, तो वहां पर ये जो प्रभाव होते हैं वो थोड़े अलग हो जाते हैं या फिर उसमें कमी आ जाती है। वो किस प्रकार से आती है आपको समझना होगा कि ये कहीं लगन पर आपका जो लगन है, लग्नेश है, वो कहीं पाप ग्रहों के बीच में पाप संबंध में ना आ जाए, या फिर चंद्रमा और गुरु जो है उस पर पाप ग्रहों की दृष्टि ना पड़ जाए। अगर ये सब पड़ जाती है तो जो इनके जो अगर हम बात करते हैं फल है उसमें कहीं ना कहीं जो है बदलाव आ जाता है, कमी आ जाती है। आप इस प्रकार से समझ सकते हैं। अगर आप इस, आपको इसमें कोई भी संदेह है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय माता दी।